हमारे चैनल में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। काफ़ी मात्रा में छात्र चयन बोर्ड गए थे कई पिछली भर्तियों को निकलवाने के लिए और हिंदी का जो रिजल्ट है इंटरव्यू समाप्त हो गया है। 2021 pgt हिंदी के रिजल्ट को भी जारी करवाने के संबंध में। इसके संबंध में किसी प्रकार का ठोस आश्वासन नहीं मिला है अभ्यर्थियों को। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की लेट लतीफ़ी से युवाओं का करियर अधर में फंसा हुआ है। जो चयन बोर्ड ढाई महीना पहले सुप्रीम कोर्ट के डर से प्रशिक्षित स्नातक Tgt और pgt प्रवक्ता 2021 का परिणाम साक्षात्कार समाप्त होने के तुरंत बाद घोषित कर रहा था, वही अब प्रवक्ता हिंदी के 410 पदों के लिए संशोधित परिणाम में सफल अभ्यर्थियों का साक्षात्कार लेकर भी भूल गया है। तो 410 अभ्यर्थी जिसमें सफल थे उनका साक्षात्कार हो गया है, लेकिन अभी इसका रिजल्ट जारी नहीं कर रहा है चयन बोर्ड। सुप्रीम कोर्ट ने 31 अक्टूबर तक Tgt pgt भर्ती पूरी करने चयन बोर्ड ने चयन बोर्ड ने दिन रात एक करते हुए चयन प्रक्रिया पूरी की। प्रवक्ता हिंदी समेत 11 विषयों के अभ्यर्थियों का साक्षात्कार 21 से 30 अक्टूबर तक करवाते हुए 31 अक्टूबर को परिणाम भी घोषित कर दिया। तो 31 अक्टूबर को इसका परिणाम भी घोषित कर दिया गया था। हालांकि प्रवक्ता हिंदी के परिणाम में एक गलत प्रश्न पूछे जाने के विवाद में हाईकोर्ट पहुंच गया और चयनित सभी 410 अभ्यर्थियों के कार्यभार ग्रहण करने पर रोक लगा दी गई। चयन बोर्ड ने हाई कोर्ट के समक्ष गलती मानते हुए 29 दिसंबर को संशोधित परिणाम जारी किया और सफल 15 अतिरिक्त अभ्यर्थियों को साक्षात्कार 8 जनवरी को लिया गया, लेकिन 12 दिन में रिजल्ट घोषित नहीं हो सका। और चयन बोर्ड का कहना है कि संशोधित रिजल्ट के लिए सॉफ्टवेयर में संशोधन करवाना होगा, जिसमें अभी समय लग रहा है। तो इस तरह से 410 अभ्यर्थी अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं कि उनका रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। अगला न्यूज है कि टीईटी के बाद तेज होगा आंदोलन। तो टीईटी परीक्षा के बाद युवा मंच कार्यकर्ता शिक्षक भर्ती परीक्षा का विज्ञापन जारी कराने की मांग को लेकर आए जो आंदोलन है उसे तेज करेंगे, क्योंकि टीईटी की परीक्षा हो जाने के बाद सिर्फ इंतजार शिक्षक भर्ती की ही होगी। युवा मंच अध्यक्ष अनिल सिंह ने प्रदेश सरकार निशा, को निशाना बनाते हुए कहा कि महज सात हजार अभ्यर्थियों वाली पीसीएस मुख्य परीक्षा को कोविड की वजह से स्थगित किया जा सकता है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की सभी परीक्षाओं को स्थगित कर दिया गया और शिक्षण संस्थान पहले से ही बंद है। ऐसे में सरकार लाखों युवाओं की ज़िंदगी को खतरे में डालकर टीईटी परीक्षा कराने की जिद पर अड़ी है। अगर टीईटी परीक्षा कराने की इतनी ज़्यादा तेज़ी है तो इसके तुरंत बाद शिक्षक भर्ती भी सरकार को निकालनी चाहिए, जो अभी तक किसी भी तरह का इसमें शुरुआत होती दिखाई नहीं दी गई दी गई है। तो पहले देखिए कि एक कमेटी का गठन किया गया था कि कितने पद खाली हैं, फिर कर तीन चार महीना पहले कमेटी का गठन हुआ, लेकिन वह अपना रिपोर्ट चुनावी आचार संहिता से पहले नहीं दे सकी। ये सब सरकार की चाल थी। और यहाँ पे टीईटी परीक्षा रद्द होने के बाद सिर्फ टीईटी को दोबारा कराना ही सरकार की अब सबसे बड़ी के लिए सबसे बड़ा प्रतिष्ठा का प्रश्न है कि यह टीईटी की परीक्षा को दोबारा से करा दे। भले इसके बाद भर्ती परीक्षा, शिक्षक भर्ती की जो पद है वो निकले या न निकले, लेकिन अभी टीईटी के जब परीक्षा हो जाती है तो युवा मंच के कार्यकर्ता शिक्षक भर्ती के लिए जोरदार आंदोलन करेंगे, तभी जाके भर्ती भी निकल पाएगी। अगला न्यूज़ है कि शिक्षक बनने के फेर में छोड़ी नौकरी और अब काउंसलिंग को कर रहे हैं इंतजार। यह अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की सूची जारी होने के बाद ठप पड़ी है प्रक्रिया। तो अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की जो सूची जारी हुई है उसके बाद यह पूरी प्रक्रिया ठप हो गई है और जो शिक्षक बनने के फेर में अपनी नौकरी भी कई अभ्यर्थी छोड़ चुके हैं। देखिए, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षित वर्ग के लिए अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की जा, सूची जारी होने के बाद प्रक्रिया ठप पड़ी है और अभ्यर्थी काउंसलिंग की तिथि घोषित होने का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन शिक्षा विभाग में अभी तक इसकी कोई भी सुनवाई नहीं होती दिखाई दे रही है। अभ्यर्थी बेसिक शिक्षा विभाग में काउंसलिंग की तिथि घोषित करने को लेकर चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन अफसर चुप्पी साधे हुए हैं। कुछ अभ्यर्थी सरकारी नौकरी तो कुछ प्राइवेट नौकरी छोड़कर आए हैं। अब वह काउंसलिंग तिथि घोषित न होने से अधर में फंसे हुए हैं। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षित वर्ग हेतु अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की चयन सूची बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा पाँच जनवरी 2022 को जारी कर दी गई और सूची जारी होने के बाद तमाम अभ्यर्थियों ने अपनी प्राइवेट और सरकारी नौकरी भी छोड़ दी, जबकि बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से अभी भी काउंसलिंग की जो डेट है वह भी घोषित जारी नहीं किया गया है। इन अभ्यर्थियों का कहना है कि अगर उन्हें पता होता तो सूची जारी करने के बाद विभाग काउंसलिंग तिथि और नियुक्ति पत्र देने में विलंब करेगा तो वह अभी अपनी नौकरी नहीं छोड़कर आते। इन सभी अभ्यर्थियों को वर्तमान में बहुत ज़्यादा आर्थिक परेशानी भी उठानी पड़ रही है और अब ये अभ्यर्थी न इधर के हैं न उधर के हैं। उनकी मांग है कि बेसिक शिक्षा विभाग तत्काल काउंसलिंग की तिथि घोषित करे। तो देखिए, इस तरह से शिक्षक बनने के लिए अभ्यर्थी अपना नौकरी छोड़कर आ गए कि अब उन्हें नियुक्ति पत्र मिल जाएगा, लेकिन इसकी भी प्रक्रिया जो है वह पूरी तरह से ठप पड़ी हुई है। अगला न्यूज़ है कि भर्ती में देरी से 200 से ज़्यादा जो शिक्षक है वह सेवानिवृत्त हो जाएंगे। आठ साल में भी अधूरी प्रधानाचार्य भर्ती 2013 और 11 की भर्ती में सेवानिवृत्त के बाद चयनित हुए थे कई अभ्यर्थी। तो इस तरह से भर्ती में देरी होने से जो 200 से ज़्यादा जो शिक्षक हैं वह सेवानिवृत्त ही हो जाएंगे। लेट लतीफ़ी ने गजब स्थिति निर्मित कर दी है। एक तरफ प्रदेश भर में सैकड़ों एडेड माध्यमिक विद्यालय प्रधानाचार्य की कमी से जूझ रहे हैं, तो दूसरी तरफ योग्य शिक्षक समय से भर्ती न न होने से प्रधानाचार्य बनने का सपना लिए सेवानिवृत्त हुए जा रहे हैं। तो ताज़ा उदाहरण उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की है, जिसमें प्रधानाचार्य भर्ती 2013 का मामला है, जो आठ साल बाद इस भर्ती की प्रक्रिया अब गतिमान हुई है और इसमें आवेदन किए हुए 200 से ज़्यादा शिक्षक सेवानिवृत्त भी हो चुके हैं। तो इस तरह से देखिए, भर्ती प्रक्रिया पूरी भी नहीं हुई और 200 शिक्षक सेवानिवृत्त भी हो गए। यह सब कुछ लेट लतीफ़ी का ही नतीजा है कि समय से कोई भी कार्य पूरा नहीं होता है। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारा यह आज का वीडियो समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए शिक्षा जगत से जुड़ी हुई तमाम इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन को पाने के लिए।